आंखें खोल लीजिए। देखिए दोस्तों, आज एक ऐसा बछेरा आपके सामने लेके आया हूं जो वाकई आपकी आंखें खोल देगा। बहुत सारे घोड़े मैं अपने फेसबुक पेज पर दिखा चुका हूं। बहुत सारे घोड़ों का वीडियो आप हर दिन हर रोज़ अलग अलग फेसबुक पेज, यूट्यूब चैनल के माध्यम से देखते हैं। ये वाला जो बछेरा आप देख रहे हैं, मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा दूसरे घोड़ों से अलग लगा, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगा और इसमें जो भी है वो आपकी भी नज़र काम करेगी, आपको भी दिखेगा कि बिल्कुल ये एक अलग ब्लड लाइन का खूबियों से भरा, छोटी उम्र में बड़े साइज़ का एक खूबसूरत मारवाड़ी बछेरा है। जैसे मैंने इसके बारे में आपको बताया है, बिल्कुल अगर आप आगे इस वीडियो के साथ जुड़े रहेंगे, लंबा इस वीडियो को देखेंगे, मेरी बातों को ध्यान से सुनेंगे, लास्ट में आप भी कहेंगे कि गुरुदेव जी आपने जो भी कहा बिल्कुल सही कहा। मालिक ने जैसे बताया कि आजकल पूरे भारत में मारवाड़ी घोड़ों का ट्रेंड बहुत ज़ोर से है, मारवाड़ी घोड़ों को बहुत पसंद किया जाता है और सबसे ज़्यादा जो टॉप की ब्लड लाइन है वो है आलीशान की ब्लड लाइन। और मालिक ने जैसे मुझे बताया, दूर दूर से आलीशान लाइन से कोई भी नाता नहीं है। क्यों स्पेशल ये चीज़ बोली जा रही है? क्योंकि दौर चल रहा है लाइन ब्रीडिंग और इन ब्रीडिंग का। ये बच्चे के अंदर आलीशान ब्लड नहीं है, यानी कि आप अपनी कोई भी आलीशान लाइन की घोड़ी इस बछेरे से मेट करवा के टॉप क्लास का रिजल्ट ले सकते हैं। आलीशान लाइन को क्यों पसंद किया जाता है? ब्यूटी के लिए, खूबसूरती के लिए। ये बात से आप ज़रूर सहमत होंगे। और इस बच्चे में जो भी आप देख रहे हैं, ये एक मिलकतीत बछेरा है जिसकी गर्दन, नेक प्रोफाइल, इसकी स्किन, इसका फेस, इसकी आंखें, इसके कान, इसके हूप्स, इसकी टांगें, इसकी पीठ, एक एक चीज़ देखने लायक है, खूबसूरतियों से भरा हुआ है। पैंसठ इंच, बिल्कुल सही सुना, पैंसठ इंच हाइट कर चुका है ये मिलकतीत Colt.
और दूसरी ब्लड लाइन की बात करें तो देवली लाइन से भी इसका कोई ताल्लुक नहीं है। कोई रत्नाकर ब्लड नहीं है, कोई पैलेस लाइन का ब्लड नहीं है, कोई दरबार लाइन का ब्लड नहीं है। सारी ब्लड लाइनों से अलग ये बच्चा है, जिसका नाम श्री देवेंद्र प्रधान जी, जो इसके मालिक हैं, उन्होंने रखा है तहसीलदार। बिल्कुल तहसीलदार नाम का ये Colt है। मिलक तीर्थ में पैंसठ इंच हाइट कर चुका है। लाजवाब खूबसूरतियां हैं, बहुत मजबूत, बहुत ही सुंदर, बहुत ही अलग लाइन से। आइए बात करते हैं कि इसमें लाइन है कौन सी। सबसे पहले बताना चाहूँगा पंजाब की एक फेमस, बहुत ही लेजेंडरी ब्लड लाइन मज्जू के। मज्जू के के सबसे ऊंचे घोड़े Patwari का ये बेटा है। ग्रे कलर का घोड़ा है दोस्तों Patwari. Patwari मज्जू के लाइन से है और ये है तहसीलदार। Patwari का बेटा बन गया तहसीलदार। जी हाँ, खूबसूरत, बहुत ही ज़बरदस्त आने वाले समय में ये बच्चा बनेगा। Patwari को दोस्तों पूरी दुनिया जानती है कि सत्तर इंच का नीला घोड़ा है Patwari मज्जू के लाइन से, और ये है Patwari का बेटा तहसीलदार। और इसकी माँ की बात करें दोस्तों तो माँ भी बहुत अच्छी हाइट की, बहुत ही सुंदर घोड़ी है, जो है हिमालय घोड़े की बेटी। इसकी माँ का नाम है क्रिस्टल और वो है हिमालय की बेटी। बिल्कुल जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया कि ये बहुत ही अलग ब्लड लाइन से है। बाप है मज्जू के लाइन का और माँ है हिमालय की बेटी। तो दोस्तों आप लोगों के लिए ये तोहफा है, ये गॉड गिफ्ट है, ये मौका है इन ब्रीडिंग से, लाइन ब्रीडिंग से बचने का। आप अपनी अच्छी अच्छी घोड़ियाँ इस तहसीलदार Colt से कवर करवाएं और आने वाले समय में अच्छे अच्छे सुंदर लाजवाब बच्चे पाएं। ये मौका बार बार नहीं मिलेगा। तो आप देख रहे हैं मेरा पेज Gurdev Photographics और आपके लिए लाया हूं उत्तराखंड देवभूमि हरिद्वार से श्री देवेंद्र प्रधान जी के फार्म से एक खूबसूरत बच्चा जिसका नाम है तहसीलदार। स्क्रीन पे नंबर दिया गया है, बात एक बार प्रधान जी से कर लें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए घोड़े के साथ। जुड़े रहिए मेरे पेज Gurdev Photographics के साथ। Thank you दोस्तों।